क्या होता है अगर आप अपने बालों को कभी ब्रेश नहीं करते हैं अपको यह द्यान में रखना चाहिए कि अगर आप अपने बालों को ब्रेश करने में विफाल रखते हैं तो कही जीजों हो सकते हैं आप अपने बात्रूम की नाली को बंद कर सकते हैं जब आप बालों को दीला करके ब्रेश करते हैं तो उन में से स्ट्रैंड निकल के आते हैं अगर आप इसे कोम नहीं करना चुनाते हैं याद रखें कि एक दिन में आप लगबग सो बाल जड़ते हैं आप उन्हें अपने उंगलियों से कोमर तरीके से काम करने की कोशिश कर सकते हैं दियान रखें की ब्रेश की मदद से इन उलाजनन को कींचने की कोशिश करने से आपके बाल तूट सकते हैं बाल मातरा में बदेंगे अपने बालों को ब्रेश करते समय आप उसमें से हवा निकालते हैं जिसे से वो लेट जाता है जब आप आपनी कोम का उबयोग बंद करना चुनाते हैं तो क्या होता है कि ये मातरा में बद चाता है अपनी बालों को ब्रेश करना बंद करने से तेल जमा हो सकता है अपनी बालों को ब्रेश करने से आपको बालों की जट के तेल को वितारत करने में मदद मिलाती है आपके बालों के सोकी सिरौन पर इस तेल की अवश्यक्ता होती है जिसका अर्थ है कि इसके वितारों में सहायत के लिए आपको नियामत रूप से ब्रेश करने की अवशेक्ता होती है Until the next time, stay tuned with us, enjoy with us, style with us जिसके ब्रेश करने के लिए आपको नियामत रूप से ब्रेश करने की अवशेक्ता है